हम मोदी जी तो कहते हैं बेटी बचाओ, बेटी पटाओ, इमोदी जी कहते हैं, तो ये आप सब लोग को क्या लगता है, का है, का भूझ रहे आप लोग जी, इनारा है, इनारा नहीं है, आप लोग भूझे नहीं, इमोदी जी की चेतावनी है परीधान मंत्री जी श्रीमान मोदी जी ने महीलाओं के लिए बहुत सारे काम किये जैसे महीला को प्रताडित करना, महीलाओं की सुनवाई न होना, महीलाओं को शोशन करना ऐसी सारी चीजे और वो जो ट्रक चला जाता है और उसके पीछे लिखा रहता है बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, हम मोदी जी तो कहते हैं बेटी बचाओ, बेटी पटाओ, यह मोदी जी कहते हैं तो ये आप सब लोग को क्या लगता है का है का बूज रहे आप लोग जी इनारा है इनारा नहीं है आप लोग बूजे नहीं इसी इमोडी जी की घर में ही पढ़ाओ बहार मत निकालना क्यूंकि भाजपा की सरकार चल रही है इसलिए भारतिय जनता पार्टी के एक नेता ने कहा था कि ज़्यादा तर बेटियां खेतों में क्यूं पाई जाती है उनका कहने कार्ट था कि अपनी बेटी बचाओ और घर में सुरक्षित रखो और इसलिए आप सब ने देखा होगा कि हाथरस का जो कांड हुआ था खेत में डलित पिटिया की शव को जला दिया गया केरोसिन डालकर सासन प्रशासन ने रात को जुपचाप अंधेरे में उस बेटी का शव जला दिया था न परीजन जनों को बुलाया और नहीं किसी पत्रकार भाई को जाने दिया यह हम सब को याद है हम भूल नहीं सकते इसी लिए यह चितावनी है आप सभी को पता होगा चिनमयानंद जी मुमुक्षु आस्रम चलाते हैं मुमुक्षु का आर्थ होता है मुक्ष को देने वाला यहां तो मौत को देने वाला है बिटियां को प्रताडित करेंगे भगवा पहन कर भगवा पहन कर आप इठियां को प्रताडित करेंगे धरम के आडमें और कहेंगे आश्रम चला रहे हैं तो ये कहते हैं ये चेतावनी देते हैं कि बेटी बचाओ बेटिया नारा यनी स्वरूक होती है ये महिलाएं और नारा यनी से मुझे याद आया है कि नवरात्रक के दिन चल रहे है तो मैं आप सभी को नवरात्री की भी बधाई देना चाहती हूँ और कहती हूँ कि या देवी सर्व भूतेशु शक्ति रूपेन संसिता नमस्तसे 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 नमो नमा कि सर्व मंगल मंगल ले शिवे सरवार्द साधी के शरने त्रम्ब के गवरी और नारा यानी नम आप सभी को नवरात्र के हार्दीख्षुपकामना है और क्योंकि माताजी का हवान किया है तो देवाधीड selbst महादेव छी औरते ओडने सञीधि मैं धाथार्यॵ स्थाळव फटो फसलें, कि अपमान मत करना नारियों का इनके बल पर जग चलता है पुरुष जन्म लेकर तो इनहीं के गोद में पलता है और ये भारतिय जन्ता पार्टी वाले लगातार बेटियों का अपमान करते है जैसे मैंने अभी कहा कि भगवाध हारन करके राक्षस बनके जो सीता को हरन करते है ये सिर्फ भारती अजन्ता पार्टी की सरकार में ही हो सकता है जैसे आप सब ने देखा था कि कोरोना का काल चल रहा था और कानपूर के बाली का ग्रह में साथ बाली काई गर्भवती हो गई थी कैसे साशन प्रशासन की मिली भगत नहीं है अधिकारियों की मिली भगत नहीं है तो बाली का अगर्भवती कैसे हो जाती है कैसे पंदर में अगस्त को मानिन ये मोदी जी लाल किले से भाशन देते हैं और गुजरात में जो मोटा भाई है वो बिलकिस बानू के बलातकारियों को छोड़ देते है बलातकारियों को छोड़ा जाता है मिठाए बाती जाती है माला पहनाई जाती है बलातकारियों को क्यों? क्योंकि बलातकारियों को बखु भी पता है कि हम कोई भी कांड करेंगे हमारा कुछ नहीं होना है भारतिय जनता पाटी के हम मशीन रखा हुआ है हम दूद के धूले होकर निकलेंगे हमारा कुछ नहीं होना है इसलिए आशाराम जैसे बापू जो मोदी जी के गुरू है आशाराम जी ने मोदी को कहा था ए मोदी आपको हम नाम देते हैं मोदी मल मल का क्या मतलब होता है मल का मतलब होता है गंदगी तो मोधी मल नाम देते है आशाराम बापू जो बाद में बेटियों का बलातकार करते हैं और वैसे ही राम रहिम अभी छूट के आए हैं तो भारतिय जन्ता पार्टी वाले उनको पिता जी पिता जी पिता जी कहते हैं ठकते नहीं ये स्थिती है महिलाओं की 12-12 किलो मिटर तक बेटियों को गसीटते हैं भाजपा के नेता ये स्थिती है महिलाओं की इसलिए कहते हैं कि बेटी बचाओ